दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका कैरियर प्लस चैनल में। आपने देखा होगा इस समय जो है बहुत से बच्चों कमेंट आ रहे हैं, सर एक बात बताइएगा, जो ये नया शिक्षा सेवा चयन आयोग जो बन रहा है इसमें जो है जो Minority स्कूल होते हैं, जैसा आपका क्रिश्चियन के कुछ कॉलेज होते हैं, क्रिश्चियन धर्म के जो होते हैं, और कुछ मुस्लिम धर्म के कॉलेज होते हैं, और कुछ जो होते हैं मतलब जैन धर्म के कॉलेज होते हैं। आपने देखा होगा जैसे कि आपका पार्क पार्क इंटर कॉलेज हो गया, क्रिश्चियन का है, मुस्लिम इंटर कॉलेज है, और जैनों के उसमें जो इंटर कॉलेज होते हैं वो अल्पसंख्यक कॉलेज होते हैं, मतलब कि Minority. आपने देखा होगा अपने ज़िले में भी आपके दो चार कॉलेज होंगे, मिशन के नाम से होंगे, जो क्रिश्चियन हैं और आपका जो धर्म के नाम पे जो कॉलेज होते हैं अल्पसंख्यक Minority कॉलेज कहले कहे जाते हैं। इनके पास क्या होती है, पावर होती है, मतलब क्या टीचर को लगाने की, और चपरासी है और क्लर्क है, इनको लगाने की इनके पास जो होती है पावर होती है, और सैलरी सरकार देती है। आपने आपने देखा होगा जितने भी टीचर जो लगते हैं इसके इसके अंतर्गत जो हैं, तो उनको सैलरी वही मिलती है जो गवर्नमेंट जो टीचर होते हैं, गवर्नमेंट एडेड कॉलेज होते हैं, उसमें जो क्लर्क होते हैं और जो टीचर होते हैं तो वो तो एग्ज़ाम क्रैक करके लगते हैं, और यहाँ पे बिना एग्ज़ाम के डायरेक्ट मेरिट बेस पे जो है जो मैनेजमेंट कमेटी होती है वो अपने हिसाब से रख लेती है टीचर को, क्लर्क को और चपरासी को। तो अब जो अब प्रश्न ये आया है कि मतलब क्या जो है जो नया शिक्षा सेवा चयन आयोग जो बन रहा है उसमें जो है इसका इफ़ेक्ट पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, तो मैं आपको बताना चाहूँगा इनके ऊपर जो है, इन कॉलेजों के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि इसमें जो है ये अल्पसंख्यक कॉलेज होते हैं, Minority कॉलेज होते हैं, इनके पास पावर होती है और वही पावर रहेगी। अभी तक इनके लिए केवल आपने देखा होगा टीचर की भर्ती के लिए ज़रूर एक जियो आया था कि इनकी भर्ती पे जो है काफ़ी भ्रष्टाचार होता है, बीस लाख पच्चीस लाख रुपए दे के टीचर बन जाते हैं और एक लड़का जो है एग्ज़ाम निकालता, क्रैक करता है एग्ज़ाम, तब जाके वो टीचर बनता है। तो इसलिए इनका एग्ज़ाम कराने की तैयारी है, पर क्लर्क और Chaprasi bharti में ऐसा कोई अभी जियो नहीं आया है। और अभी जो टीचर की भर्ती में भी अभी लिखित रूप में नहीं आया, अखबार के माध्यम से आता रहता है, तो अभी लिखित रूप में ऐसा नहीं आया है। तो इसमें Minority मतलब क्या है कि अगर नया शिक्षा सेवा चयन आयोग बनेगा तो Minority स्कूल के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, और इसमें भर्ती उसी तरीके से होगी जो है। इसमें पैट क्वालिफाइड कैंडिडेट जो हैं इसमें अल्पसंख्यक कॉलेज में नहीं लेते हैं, इसमें केवल आपने ट्वेल्थ कर रखा हो और ट्रिपल सी कर रखा हो, बस वो अपने हिसाब से ले लेते हैं, क्योंकि ये जो पैट जो है वो यूपी ट्रिपल एस से कोई भर्ती आती है तो उसके लिए लगता है। तो सीधी सी बात यह है कि इसमें पैट क्वालिफाइड कैंडिडेट चाहे आप हो या ना हो, आप Minority स्कूल में क्लर्क बन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और, और जो है पैट, अब ये जो नया शिक्षा सेवा आयोग जो बन रहा है इसमें पैट लगेगा या नहीं लगेगा वो कल की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। पर आज तो यही क्लियर हो गया कि इसमें जो है Minority स्कूल में जो नया शिक्षा सेवा चयन आयोग जो बन रहा है इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा। इसमें Minority स्कूल की जो है इनके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसमें जो भर्ती आएंगी तो वो डायरेक्ट भर्तियाँ होंगी, और अभी तक तो कोई ऐसा कोई लिखित रूप आया, आया अगर मतलब आया नहीं है। अगर आता है तो मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको इन्फॉर्मेशन समय समय पर देता रहता हूँ। सबसे पहले आपने देखा होगा मैं सुबह जो हूँ वीडियो अपलोड करता हूँ, और यदि कोई आयोग की तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो सबसे पहले मैं ही बताता हूँ। यदि आप चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, भर्तियाँ बहुत जल्द आने वाली हैं क्यों नया साल लग चुका है। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Please subscribe my YouTube channel career plus. Thank you very much.